हेलो दोस्तों, देख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय की तरफ से डीयू के सभी छात्रों के लिए जो है एक job fair जो है ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, जिसमें से कुछ छात्रों को जो है जॉब दिया जाएगा और साथ में कुछ छात्रों को जो है इंटर्नशिप करने का जो है मौका मिलेगा। तो आज हम इसी के ऊपर में चर्चा करने वाले हैं। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि डीयू से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, डीयू के तरफ से जो है अप्रैल महीने में जो है एक job fair जो है ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, जिसमें डीयू के सभी छात्र जो है हिस्सा ले सकते हो। तो इसी को लेके जो है एक न्यूज़ आया है, तो उसको जो है हम पढ़ लेते हैं और पूरे डिटेल में आपको समझाते हैं कि कौन से छात्रों को जो है जॉब मिलेगा और कौन से छात्र जो है इसमें इंटर्नशिप जो है कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो, डीयू में जॉब मेला 7 से 9 अप्रैल तक होगा आयोजित। पहले व दूसरे वर्ष के छात्रों को इंटर्नशिप और अंतिम साल वालों को नौकरी, यानी कि पहले और दूसरे वर्ष के जो छात्र हैं उनको जो है इंटर्नशिप करने का इसमें मौका मिल सकता है और साथ में जो फाइनल ईयर के छात्र हैं उनको जो है नौकरी भी जो है इसमें मिल सकता है। तो इसी को लेके जो है यहाँ पे कहा गया है, तो इसको जो है हम पूरा पढ़ लेते हैं। साथ डीयू के इतिहास में यह जॉब मेला अपनी तरह का एक पहला मेला होगा, जिसमें UG के पहले व दूसरे वर्ष के छात्रों को इंटर्नशिप का और UG और PG स्तर के अंतिम वर्ष के छात्रों को नौकरी का मौका मिलेगा। तो यही जो है डीयू की तरफ से है। तो पहले जो हम पूरा न्यूज़ पढ़ लेते हैं, उसके बाद जो है डिटेल में हम आपको समझाएंगे। दिल्ली विश्वविद्यालय छात्रों को नौकरी प्राप्त करने और इंटर्नशिप करने का अवसर प्रदान करने जा रहा है। डीयू के डीन स्टूडेंट वेलफेयर के तत्वाधीन में सेंट्रल प्लेसमेंट सेल की ओर से अगले माह ऑनलाइन व ऑफलाइन मोड में जॉब मेला आयोजित कर रही हैं। 7 अप्रैल से 9 अप्रैल तक चलने वाली इस जॉब मेले में बड़ी कंपनियां हिस्सा लेगी। यानी कि ये जो है अप्रैल महीने में जो है ऑर्गेनाइज किया जा रहा है और इसमें जो है जॉब मेले में जो है बड़ी कंपनियां जो है हिस्सा लेगी। इस कारण से छात्रों को अच्छी सैलरी पैकेज के ऑफर मिलने की उम्मीद है। और डीयू के इतिहास में यह जॉब मेला अपनी तरह का पहला मेला होगा। इसमें UG के पहले और दूसरे वर्ष के छात्रों को इंटर्नशिप का और UG PG स्तर के अंतिम वर्ष के छात्रों को नौकरी का मौका मिलेगा। सेंट्रल प्लेसमेंट सेल सीपीसी के तहत अब तक UG PG स्तर के 18,000 से अधिक छात्र पंजीकरण करा चुके हैं। यानी कि इसको लेके जो है 18,000 छात्रों ने अभी तक जो है रजिस्ट्रेशन करवा लिया है, चाहे वो UG का हो या फिर PG का। तो इसी को लेके ये जो है न्यूज़ है। तो जो भी अगर आप भी इंटरेस्टेड है तो इसको लेके जो है रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो डीयू के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके, जो कि D U dot A C dot in है। प्लेसमेंट सेशन में हिस्सा लेने के लिए पंजीकृत कराना जाना जरूरी है। कंपनियों, पीएसयू व एनजीओ को प्लेसमेंट ऑफर, इंटर्नशिप देने व क्षमता निर्माण ड्राइव के लिए ऑनलाइन पंजीकृत कराना होगा। कोरोना महामारी के पहले बड़े पैमाने पर प्लेसमेंट प्रक्रिया आयोजित की जाती रही है। यानी कि कोरोना से पहले भी जो है इस तरह के प्लेसमेंट जो है डीयू की तरफ से जो है ऑर्गेनाइज किया जाता रहा है और बहुत सारे छात्रों को रोज, रोजगार भी मिलता रहा है। तो इसी को लेके जो है अब दोबारा से जो है इसको जो है शुरू किया गया है।
और तो इसमें जो है आप ज़रूर हिस्सा लें और इसको लेके जो है आपने रजिस्ट्रेशन भी जो है ज़रूर कर लें, ताकि अगर आप इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं तो इसके बिना जो है बिना रजिस्ट्रेशन के जो है हिस्सा नहीं ले सकते हो। बाकी इसको लेके अगर कोई कन्फ्यूजन है, कोई सवाल है तो आप हमें जो है Instagram पे डायरेक्ट फॉलो करके पूछ सकते हो या फिर जो है कमेंट करके बता सकते हो। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, शुक्रिया, धन्यवाद।